Hello and welcome top defence news की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे HAL यानी कि Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से न्यू अपडेट जो कि सामने आ रहा है। तो फ्रेंड्स, कुछ बिजनेस की तरफ से आज हम बात करेंगे। सो मैं आपको बता दूं कि आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे HAL और Safran Aircraft ने यहाँ पर वाणिज्यिक engine parts निर्माण के लिए यहाँ पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। उसके बारे में हम बात करेंगे कि Hindustan Aeronautics Limited के बारे में, साथ ही साथ जो न्यू अपडेट सामने आ रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, Hindustan Aeronautics Limited और Safran Aircraft Engine ने यहाँ पर वाणिज्यिक इंजन के लिए यहाँ पर न्यू हस्ताक्षर स्थापन किया है। इस हिसाब से हम बात करेंगे इस औद्योगिक की सहयोग पर विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन यानी कि MoU को पर हस्ताक्षर किया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, Hindustan Aeronautics Limited यानी कि HAL के तहत जो अपडेट आ रहा है कि इसको हर एक रूप से अपनी अपडेट के तहत कहीं ना कहीं हम बात करेंगे काउंट ड्रोन फोर्स की सुविधा यहाँ पर अवेलेबल हो सकता है। और उसी हिसाब से जब हम बात करेंगे कहीं ना कहीं ये आने वाला दिन में फैसिलिटी LEF के तरफ काम करेगा, जहाँ पर लैंडिंग एज उसी हिसाब से एविएशन प्रोफेशन परिवहन के तहत A three two zero new परिवार और Boeing seven three seven MAX engine को काफ़ी हद तक यहाँ पर उत्पादन करने में शामिल कर सकता है। तो इस समझौते के ज्ञापन पर हम बात करेंगे, गुरुवार को यहाँ पर दोनों कंपनियों की प्रमुख अधिकारियों के साथ हस्ताक्षर में अपडेट हुआ था, जहाँ पर हम बात करेंगे Bangalore में HAL में यहाँ पर CEI पर अपडेट किया था, जहाँ पर बेंगलुरु कमर्शियल अपडेट के तहत और एक अपडेट आ रहा है फ्रेंड, मैं यदि बात करूँ मेहर क्रांति मेहर क्रांति मिश्रा और Safran Aircraft Engine के वरिष्ठ उपाध्यक्ष यहाँ पर अवेलेबल थे, जहाँ पर अपडेट आ रहा है डोमिनिक डिफ्यू ने यहाँ पर हस्ताक्षर किए थे और Safran की एक लंबे समय से भागीदारी रहे हैं। विशेष रूप से जब हम बात करेंगे हमेशा यहाँ पर हेलीकॉप्टर कार्यक्रम जैसे कि शक्ति और हेलीकॉप्टर इंजन के संयुक्त विकास पर पता चलने की हम Safran साथ अगले पीढ़ी में लाइक अपडेट करते हैं। जिनमें बात करता हूँ यहाँ पर जो Safran है वो manufacturing कंपनी है जो कि हेलीकॉप्टर engine parts को बनाते हैं। उसी हिसाब से हम बात करेंगे Hindustan Aeronautics Limited जो HAL है वो भी सेम काम करता है। तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें स्वदेशी है, यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट चीज़ आउट ऑफ कंट्री से हम लोग जो कि इंपोर्ट करते हैं। तो जहाँ पर Hindustan Aeronautics Limited काफ़ी समय से भारत का बख्तरबंद हिसाब से जहाँ पर DRDO यानी कि डिफेंस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन DRDO की तरफ से साथ ही साथ हॉल की तरफ से न्यू अपडेट आया था। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि आने वाला दिन में ये जो हस्ताक्षर हुआ है तो काफ़ी सारा पार्ट जो कि स्वदेशी रहेगा, भारत में स्थापित किया जाएगा, मैन्युफैक्चर किया जाएगा। और उसी हिसाब से कहीं ना कहीं Make in India और मेड इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत को काफ़ी हद तक बूस्ट मिल सकता है और इस हिसाब से कहीं ना कहीं इसको आगे अपडेट किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आज का ये टॉपिक था। नेक्स्ट टॉपिक में हम बात करेंगे कुछ न्यू अपडेट के तहत। तब तक के लिए friends keep watching top defence news.